नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel free education में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जीके जीएस के मोस्ट इंपॉर्टेंट 25 क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों ये जो 25 क्वेश्चन है ये काफ़ी अच्छे लेवल के क्वेश्चन हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं और दोस्तों इन सभी क्वेश्चन को हम बिल्कुल डिटेल में विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में डिस्कस करेंगे ताकि आपको याद करने की या फिर रटने की ज़रूरत ना पड़े। तो चलिए दोस्तों शुरुआत कर लेते हैं नंबर फर्स्ट क्वेश्चन से। पहला हमारा क्वेश्चन है, हवा महल का निर्माण किसने करवाया था? तो देखो दोस्तों, यदि आपको पहले से किसी क्वेश्चन का आंसर पता है तो वीडियो को पॉज करके अपना आंसर लगाएं। तो देखो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि हवा महल का निर्माण जो है ये महाराजा सवाई प्रताप सिंह ने करवाया था। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और एक्स्ट्रा फैक्टों की हम बात करते हैं तो देखो दोस्तों, जो हवा महल है इसका निर्माण महाराजा सवाई जय सिंह के पोते महाराजा सवाई प्रताप सिंह ने 1799 ईस्वी में करवाया था, ठीक है। और दोस्तों आपसे पूछा जाएगा कि हवा महल के वास्तुकार कौन थे, तो हवा महल के वास्तुकार थे लाल चंद्र उस्ताद, ठीक है। और हवा महल जो है ये राजस्थान की जो राजधानी है जयपुर, यहाँ पर स्थित है। और ये जो महल है इसका निर्माण लाल गुलाबी रंग के बलुआ पत्थरों से किया गया है। नंबर सेकंड क्वेश्चन है, प्राचीन भीमा देवी मंदिर किस प्रदेश में स्थित है? तो देखिए दोस्तों, जो भीमा देवी मंदिर है ये हरियाणा राज्य के ये हरियाणा राज्य के पंचकूला जिले में स्थित है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और देखिए दोस्तों, ये जो भीमा देवी मंदिर है यहाँ से एक फैक्ट पूछा जाता है कि उत्तर भारत का खजुराहो किसको कहा जाता है? तो आप कहेंगे उत्तर भारत का खजुराहो जो है ये भीमा देवी मंदिर को कहा जाता है। Number third question, most important question है, कह रहा कि बक्सर के युद्ध के बाद में ईस्ट इंडिया कंपनी मुगल सम्राट को प्रतिवर्ष कितना भुगतान करने के लिए सहमत हुई? तो दोस्तों बक्सर के युद्ध के बाद में जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी ये मुगल सम्राट को प्रतिवर्ष 26 लाख रुपए भुगतान करने के लिए सहमत हुई थी। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों अब हम बक्सर के युद्ध का पूरा ऑपरेशन कर लेते हैं। तो देखो दोस्तों, जो बक्सर की लड़ाई है ये कब लड़ी गई थी? तो 22 अक्टूबर 1764 को ये लड़ाई लड़ी गई थी। किस किस के बीच में ये युद्ध हुआ था? दोस्तों ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी यानी कि अंग्रेजों के बीच में और मीर कासिम जो कि उस समय बंगाल का नवाब था, दूसरा शुजाउद्दौला जो कि उस समय अवध का नवाब था, तीसरा शाह आलम द्वितीय जो कि उस समय मुगल सम्राट था, ठीक है। तो इन तीन व्यक्तियों की संयुक्त सेना के बीच में और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी यानी कि अंग्रेजों के बीच में बक्सर की लड़ाई लड़ी गई थी। कब? 1764 ईस्वी में, ठीक है। और दोस्तों पूछा जाता है कि बक्सर की लड़ाई में अंग्रेजों का नेतृत्व किसने किया था? तो अंग्रेजों का नेतृत्व किया था हेक्टर मुनरो ने, ठीक है। और ये जो युद्ध है इसका परिणाम क्या हुआ था? तो जो इन तीन लोगों की संयुक्त सेना थी, ठीक है, इसकी हार हो गई थी और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी यानी कि अंग्रेजों की जीत हो गई थी, ठीक है। अब दोस्तों ये तो हमने बात करी है युद्ध की। अब हम बात कर लेते हैं कि बक्सर के युद्ध के बाद में क्या क्या हुआ था। दोस्तों बक्सर के युद्ध के बाद में इलाहाबाद की प्रथम संधि हुई थी, ठीक है, जो कि 12 अगस्त 1765 को हुई थी, ठीक है। ये पूछा जाता है कि इलाहाबाद की प्रथम संधि कब हुई थी, आप कहेंगे ये 1765 को हुई थी और 12 अगस्त को हुई थी, ठीक है। किस किस के बीच में? तो अंग्रेजों के बीच में और मुगलों के बीच में। इस संधि में क्या हुआ था? तो इस संधि में मुगल सम्राट को 26 लाख प्रतिवर्ष भुगतान करने के लिए जो ब्रिटिश इंडिया कंपनी है ये सहमत हो गई थी, ठीक है। फिर क्या हुआ? फिर इसके चार दिन बाद, ठीक है, 12 अगस्त के चार दिन बाद 16 अगस्त 1765 को एक इलाहाबाद की द्वितीय संधि होती है, ठीक है। ये किस किस के बीच में होती है? तो ये अंग्रेजों के बीच में और अवध के बीच में होती है, ठीक है। इसमें क्या होता है? तो इसमें 50 लाख का जुर्माना अवध के नवाब को भरना पड़ता है, ठीक है। दोस्तों ये जो इलाहाबाद की प्रथम संधि है और इलाहाबाद की द्वितीय संधि है, ये कब हुई थी और किस किस के बीच में हुई थी और ये इन संधियों में क्या हुआ था, ठीक है। जब एग्जामिनर जो क्वेश्चन पेपर है उसको कठिन करना चाहे तो इस प्रकार से क्वेश्चन पूछ लेता है, इसलिए ये जो मैं एडिशनल इन्फॉर्मेशन देता हूँ ये एडिशनल इन्फॉर्मेशन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, इसलिए सारे फैक्टों को आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है भारतीय वन प्रबंधन संस्थान, इसको शॉर्ट में IIFM कहते हैं। दोस्तों ये IIFM कहाँ स्थित है? दोस्तों ये स्थित है मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा, IIFM यानी कि Indian Institute of Forest Management, ठीक है। हिंदी में इसको भारतीय वन प्रबंधन संस्थान कहते हैं। ये कहाँ पर स्थित है? तो मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में स्थित है। यदि हम बात करेंगे कि इसकी स्थापना कब की गई थी, दोस्तों इसकी स्थापना की गई थी 1982 में, ठीक है। दोस्तों एक और फैक्ट यहाँ से पूछा जाता है कि भारतीय वन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? दोस्तों भारतीय वन अनुसंधान संस्थान जो है ये स्थित है देहरादून में। कहाँ पर? ये देहरादून दून में स्थित है, उत्तराखंड प्रदेश के देहरादून में स्थित है भारतीय वन अनुसंधान संस्थान, ठीक है। लेकिन ये भारतीय वन प्रबंधन संस्थान है। दोनों फैक्ट अलग अलग हैं और ये कंफ्यूज कर देते हैं और दोनों फैक्ट आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा दोस्तों, भारत में चंदन की लकड़ी के लिए प्रसिद्ध राज्य कौन सा है? दोस्तों भारत में चंदन की लकड़ी के लिए सबसे ज्यादा प्रसिद्ध है कर्नाटक राज्य। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और दोस्तों एक ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारत में चंदन की लकड़ी के वन सबसे अधिक कहाँ पाए जाते हैं? तो आप कहेंगे कि नीलगिरी की पहाड़ियों में सबसे ज़्यादा चंदन की लकड़ी के वन पाए जाते हैं। कहाँ पर? नीलगिरी की पहाड़ियों में, ठीक है। और यदि राज्यों के संदर्भ में पूछा जाए तो आप कहेंगे कर्नाटक राज्य में सबसे ज़्यादा चंदन की लकड़ी पाई जाती है, ठीक है। और <clears throat> दोस्तों एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारत के किस राज्य को मलय का देश या फिर चंदन का देश कहा जाता है? तो दोस्तों मलय का देश या फिर चंदन का देश किसको कहा जाता है? कर्नाटक को कहा जाता है। क्वेश्चन अलग अलग प्रकार से पूछे जाते हैं और ये सारी बातें आप याद रखेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में शंकुधारी वन कहाँ पाए जाते हैं? दोस्तों शंकुधारी वन जो हैं ये कहाँ पर पाए जाते हैं? हिमालय में पाए जाते हैं। ठीक है, शंकुधारी वन कम तापमान पर हिमालय पर्वतीय क्षेत्रों में पाए जाते हैं। इन वनों में सीधे लंबे वृक्ष पाए जाते हैं जिनकी पत्तियां नुकीली होती हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, केंद्रीय खनन एवं ईंधन अनुसंधान कहाँ पर स्थित है? दोस्तों केंद्रीय खनन एवं ईंधन अनुसंधान कहाँ पर स्थित है? ये स्थित है धनबाद में। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और धनबाद कहाँ पर कहाँ पर है? तो ये झारखंड राज्य में है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, सिंह, जिराफ और बाइसन जैसे जानवर किस प्रकार के वनों में पाए जाते हैं? दोस्तों सिंह, जिराफ और बाइसन, ठीक है, ये सिंह है, ये जिराफ है और ये बाइसन है। इस प्रकार के जो जानवर हैं दोस्तों ये पर्णपाती वनों में पाए जाते हैं। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। पर्णपाती वनों में इन जानवरों के लिए उपयुक्त वातावरण एवं परिस्थितियां होती हैं, ठीक है, इसलिए ज़्यादातर ये जो जानवर हैं ये पर्णपाती वनों में पाए जाते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी नदी मध्य प्रदेश के अमरकंटक के पठार से निकलती है? ये क्वेश्चन भी बिल्कुल सरल और इम्पोर्टेंट है। तो देखो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि मध्य प्रदेश के अमरकंटक के पठार से तीन प्रमुख नदियां निकलती हैं, एक तो नर्मदा, दूसरी सोन और तीसरी जोहिला। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। उपर्युक्त तो सभी नदियां मध्य प्रदेश के अमरकंटक के पठार से निकलती हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, आधुनिक हिंदी का पिता किसे कहा जाता है? दोस्तों आधुनिक हिंदी का पिता जो है भारतेंदु हरिश्चंद्र को कहा जाता है। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, उड़न परी के उपनाम से किस महिला एथलीट को जाना जाता है? तो देखो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि उड़न परी जो है ये पीटी उषा का उपनाम है। किसका? पीटी उषा का उपनाम है। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। और पीटी उषा जो है ये फेमस भारतीय महिला एथलीट हैं, ठीक है। और देखो दोस्तों, इनका दूसरा उपनाम क्या है? इनको जो है पाउली एक्सप्रेस के नाम से जाना जाता है, ठीक है, इनको पाउली एक्सप्रेस के नाम से भी जाना जाता है। और दोस्तों ये जो हैं ये केरल राज्य से बिलोंग करती हैं। कहाँ से? पीटी उषा जो हैं ये केरल राज्य से बिलोंग करती हैं। एक और यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है कि पीटी उषा का पीटी उषा जो है इनकी आत्मकथा का नाम क्या है? दोस्तों इनकी आत्मकथा का नाम है गोल्डन गर्ल, ठीक है, गोल्डन गर्ल जो है ये पीटी उषा की आत्मकथा का नाम है। नेक्स्ट वन की बात करेंगे दोस्तों, अगला हमारा क्वेश्चन है, भारत में काजू का प्रथम परिचय किन लोगों ने कराया? दोस्तों भारत में काजू का प्रथम परिचय पुर्तगालियों ने कराया था। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा।
और देखो दोस्तों, इसके अलावा भारत में पहली बार प्रिंटिंग प्रेस का प्रयोग किसने किया था? दोस्तों भारत में पहली बार प्रिंटिंग प्रेस की जो देन है ये भी किसकी है? ये भी पुर्तगालियों की है, ठीक है। प्रिंटिंग प्रेस और काजू दोनों का परिचय या फिर दोनों किसकी देन है? तो आप कहेंगे पुर्तगालियों की देन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टीपू सुल्तान कहाँ का शासक था? तो दोस्तों जो टीपू सुल्तान है ये मैसूर का शासक था। कहाँ का? मैसूर का शासक था। और टीपू सुल्तान हैदर अली का पुत्र था। हैदर अली के मृत्यु के बाद में जो टीपू सुल्तान है ये मैसूर का शासक बना था। इसके बाद में चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध के बाद में टीपू सुल्तान की मृत्यु हो गई थी। दोस्तों यहाँ से हम दो लल्लनटॉप फैक्टों को पता करते हैं। दोस्तों जो चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध है ये कब लड़ा गया था? तो ये 1799 ईस्वी में लड़ा गया था, ठीक है। इस युद्ध में अंग्रेजों का नेतृत्व किसने किया था? तो आप कहेंगे जॉर्ज हैरिस और जेम्स स्टुअर्ट, दो अंग्रेज थे, इन्होंने जो है चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध में अंग्रेजों का नेतृत्व किया था। ये दो फैक्ट आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस द्रव का घनत्व सबसे कम है? दोस्तों ये जो चार लिक्विड हैं आपको बताना है कि इनमें से किस लिक्विड की डेंसिटी सबसे कम है। दोस्तों जो पेट्रोल है इसकी डेंसिटी इन तीन लिक्विड के कंपेयर देन सबसे कम होती है। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, पानी के अंदर हवा का बुलबुला किस तरह बर्ताव करता है? ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। दोस्तों पानी के अंदर जो हवा का बुलबुला होता है यह एक अवतल लेंस की तरह बर्ताव करता है। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस दर्रे के माध्यम से सतलुज नदी तिब्बत से भारत में प्रवेश करती है? तो देखो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि सिपकीला दर्रे के माध्यम से, ठीक है, सिपकीला दर्रे के माध्यम से जो सतलुज नदी है ये तिब्बत से भारत में प्रवेश करती है। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और दोस्तों जो सिपकीला दर्रा है ये किस राज्य में स्थित है? तो ये हिमाचल प्रदेश राज्य में स्थित है, ठीक है। और दोस्तों जो सतलुज नदी है ये तिब्बत में मानसरोवर झील से निकलती है, ठीक है। तिब्बत जो सतलुज नदी है ये कहाँ से निकलती है? तो ये तिब्बत में मानसरोवर झील से निकलती है। इसकी टोटल लंबाई कितनी है दोस्तों? इसकी टोटल लंबाई है 1500 किलोमीटर। ये जो नदी है ये भारत में हिमाचल प्रदेश और पंजाब में होते हुए, ठीक है, भारत में हिमाचल प्रदेश और पंजाब में बहते हुए ये नदी पाकिस्तान में बहती है, ठीक है। और सिंधु नदी में जाके ये सतलुज नदी मिल जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे दोस्तों, अगला हमारा क्वेश्चन है, दस्त ए मांगो जिसे मृत्यु का रेगिस्तान भी कहा जाता है ये किस देश में स्थित है? दोस्तों दस्त ए मांगो, ठीक है, ये क्या है? तो यह एक रेगिस्तान है, ठीक है। और ये जो रेगिस्तान है ये अफगानिस्तान देश में स्थित है। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। और दस्त ए मांगो रेगिस्तान को मृत्यु का रेगिस्तान कहा जाता है, ठीक है, याद रखना कहाँ पर स्थित है, ये अफगानिस्तान में स्थित है। और अफगानिस्तान की राजधानी क्या है? तो काबुल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन अवध का प्रथम नवाब था? तो दोस्तों अवध का प्रथम नवाब कौन था? वो था शहादत खां। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा।
और देखो दोस्तों शहादत अली खां प्रथम, ठीक है, इसका पूरा नाम क्या है? शहादत अली खां प्रथम इसका पूरा नाम है, ठीक है। और ये जो है ये अवध का प्रथम नवाब था। दोस्तों यहाँ से एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि अवध का अंतिम नवाब कौन था? तो दोस्तों जो वाजिद अली शाह हैं, ठीक है, जो वाजिद अली शाह हैं ये अवध का अंतिम नवाब था। दोनों फैक्ट आपको याद रखना है, ये प्रथम नवाब था शहादत खां और जो वाजिद अली शाह है ये अंतिम नवाब था अवध का। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, सरकारी आंकड़ों के मुताबिक किस प्रधानमंत्री के शासनकाल में सबसे ज्यादा उनचास बार अलग अलग राज्यों में राष्ट्रपति शासन लगाया गया? दोस्तों सरकारी आंकड़ों के मुताबिक सबसे ज्यादा बार यानी कि उनचास बार अलग अलग राज्यों में राष्ट्रपति शासन लगाया गया इंदिरा गांधी के शासनकाल में। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों क्वेश्चन एक और पूछा जाता है कि पहली बार राष्ट्रपति शासन किस राज्य में लगाया गया? तो आप कहेंगे पंजाब में लगाया गया, ठीक है। और कब लगाया गया था पहली बार राष्ट्रपति शासन? तो 20 जून उन्नीस सौ इक्यावन को। कब? 20 जून उन्नीस सौ इक्यावन को पहली बार राष्ट्रपति शासन लगाया गया था पंजाब राज्य के अंदर। और दोस्तों राष्ट्रपति शासन किस अनुच्छेद के अनुसार लगाया जाता है? दोस्तों हमारे भारतीय संविधान का एक अनुच्छेद है, अनुच्छेद 356, इसके अकॉर्डिंग राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, कह रहा है कि वाइन कैपिटल ऑफ इंडिया यानी कि भारत की शराब की राजधानी किस शहर को कहा जाता है? दोस्तों भारत की शराब की राजधानी जो है ये कहा जाता है नासिक को। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। देखो दोस्तों नंबर बी पे क्या लिखा है, जलगांव, ठीक है। तो जलगांव को क्या कहा जाता है दोस्तों? इसको बनाना सिटी ऑफ इंडिया कहा जाता है, ठीक है। नंबर सी पे लिखा है जोधपुर, जोधपुर को सन सिटी, ठीक है। जोधपुर को क्या कहा जाता है दोस्तों? जोधपुर को कहा जाता है सन सिटी या फिर जोधपुर को ब्लू सिटी भी कहा जाता है, ठीक है। जोधपुर को ब्लू सिटी भी कहा जाता है। और दोस्तों जयपुर तो सभी लोग जानते हैं, जयपुर को क्या कहा जाता है? पिंक सिटी यानी कि गुलाबी शहर किसको कहा जाता है? जयपुर को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन है, स्वामी दयानंद सरस्वती ने किस शहर में पहली बार 1875 में आर्य समाज की स्थापना की थी? सभी लोग जानते हैं कि जो आर्य समाज है इसकी स्थापना किसने की थी? तो स्वामी दयानंद सरस्वती ने की थी। और कब की थी? तो 1875 में की थी। लेकिन किस शहर में की थी? तो दोस्तों ये स्थापना की गई थी बॉम्बे शहर के अंदर। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों जो दयानंद सरस्वती हैं इनका एक फेमस ग्रंथ है, ये पूछा जाता है। इनके ग्रंथ का नाम क्या है? सत्यार्थ प्रकाश, ठीक है। सत्यार्थ प्रकाश जो है इनके ग्रंथ का नाम है। इसकी रचना स्वामी दयानंद सरस्वती ने कब की थी? तो इसकी रचना भी इन्होंने 1875 में की थी, ठीक है।
और इनका एक प्रमुख नारा है, इनका नारा क्या है? वेदों की ओर लौटो, ठीक है, वेदों की ओर लौटो इनका प्रमुख नारा है, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, विख्यात वृंदावन उद्यान कहाँ स्थित है? दोस्तों जो वृंदावन उद्यान है ये स्थित है मैसूर कर्नाटक के अंदर। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों जो वृंदावन उद्यान है ये नृत्य रूपी और संगीतबद्ध झरनों के कारण पूरे संसार में फेमस है। नृत्य रूपी यानी कि दोस्तों ये जो उद्यान है यहाँ पर एक झरना है, वो ऐसा लगता है जैसे डांस कर रहा है, और जब ये झरना गिरता है तो इसकी जो स्वीट सी वॉइस आती है, ठीक है, तो जो संगीतबद्ध इसकी आवाज़ आती है उसके कारण ये फेमस है, ठीक है। तो ये जो वृंदावन उद्यान है यहाँ पर एक झरना गिरता है तो वो ऐसा लगता है जैसे डांस कर रहा हो, और वहाँ से जो वॉइस आती है तो वो ऐसी आती है जैसे कोई सॉन्ग प्ले हो रहा हो। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे दोस्तों। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, आमतौर पर वर्णांधता यानी कि कलर ब्लाइंडनेस क्या है? दोस्तों जो कलर ब्लाइंडनेस है ये क्या है? यह एक अनुवांशिक प्रकृति है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों वर्णांधता या फिर कलर ब्लाइंडनेस आंखों का एक रोग है। यह रोग अनुवांशिक प्रकृति का होता है जिसमें मनुष्य एक या फिर अधिक रंगों में अंतर नहीं कर पाता। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, मानव शरीर का कौन सा अंग रक्त में शर्करा की मात्रा को कंट्रोल करता है? तो देखिए दोस्तों, ह्यूमन बॉडी का एक पार्ट होता है, ठीक है, जो कि हमारे ब्लड में शुगर की क्वांटिटी को कंट्रोल करता है, उसका नाम क्या है दोस्तों? अग्नाशय, ठीक है। अग्नाशय यानी कि पेंक्रियास जो है ये ह्यूमन बॉडी के अंदर शुगर की क्वांटिटी को कंट्रोल करता है। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौरी चौरा नामक स्थान भारत के किस राज्य में स्थित है? दोस्तों जो चौरी चौरा नामक स्थान है ये भारत के उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों जो चौरी चौरा कांड है ये कब हुआ था? दोस्तों ये हुआ था 4 फरवरी 1922 को। कब हुआ था? 4 फरवरी 1922 को ये हुआ था, ठीक है। और कहाँ पर हुआ था? तो उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले के चौरी चौरा नामक नामक स्थान पर हुआ था, ठीक है। उत्तर प्रदेश के कौन से जिले के अंदर? तो उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले के अंदर चौरी चौरा नामक स्थान पर यह कांड हुआ था। इस घटना में भीड़ ने पुलिस थाने में आग लगा दी थी जिसमें 22 पुलिसकर्मी मारे गए थे, ठीक है। याद रखना 22 पुलिसकर्मी मारे गए थे और ये घटना 4 फरवरी 1922, दोनों याद रखना है, 1922 और 22 पुलिसकर्मी मारे गए थे, ठीक है। यह एक हिंसक घटना थी। कैसी घटना थी? हिंसक घटना थी। और इसी घटना के कारण गांधी जी ने असहयोग आंदोलन वापस ले लिया था, ठीक है। ये सारी बातें, ये सारे फैक्ट आपको याद रखना है। अब नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है आपके लिए, चैलेंजिंग क्वेश्चन है जो कि हम पूछते हैं अपने प्रीवियस वीडियो से। क्वेश्चन पूछा गया है, निम्नलिखित में से बहु विवाह नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? ये क्वेश्चन जो है हमने प्रीवियस वीडियो में बिल्कुल डिटेल में विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में डिस्कस किया था।
इसलिए आपको बहु विवाह नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई ये बताना है, और दूसरा जिस फेमस पर्सनालिटी के द्वारा ये पुस्तक लिखी गई उनके बारे में दो तीन बातें आपको ज़रूर लिखना है। तो thank you दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। I hope आपको ये सेशन बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, अपने फीडबैक दें। और दोस्तों इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ में इस वीडियो को शेयर करें। आपके मोबाइल के व्हाट्सएप पर स्टडी से रिलेटेड जितने भी ग्रुप हों उन सभी ग्रुपों में इस वीडियो को शेयर करें। जो न्यू स्टूडेंट हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं, हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन दबा लें ताकि जब भी मैं कोई नया और इसी प्रकार का लेटेस्ट वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके, आप हमारा वीडियो सबसे पहले देख सकें। और दोस्तों इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट टॉपिक, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने के लिए आप हमारी प्लेलिस्ट को विजिट कर सकते हैं। प्लेलिस्ट की लिंक आपको यहाँ पर आई बटन में मिल जाएगी या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आप कहीं से भी हमारे पुराने और इम्पोर्टेंट वीडियो देख सकते हैं। या फिर दोस्तों अभी आपको स्क्रीन पर तीन महत्वपूर्ण वीडियो दिख रहे होंगे, इन वीडियोस को ज़रूर देख लें। Thank you दोस्तों, राम राम, दुआ सलाम, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।